हलो दोस्तो मैं आपका दोस्त और होस्ट विजिनर मांडलिया हूँ आज का एक कॉमन वर्ड है लोगों को स्ट्रेस बहुत ज्यादा है स्ट्रेस एक्शुली है क्या स्ट्रेस एक वो चीज है जो आप डिजर्व नहीं करते फिर भी चाहते हैं तब आता है स्ट्रेस आप किसी चीज के बाहरी आवरण को चाहते हैं अंदर क्या है उससे आपको मतलब नहीं है तब आता है स्ट्रेस आप किसी चीज के बारे में बिना पूरी जानकारी फिर भी उसके उपर चर्चा करते हैं तब आता है स्ट्रेस मुझे कहानी याद आई एक रियूनियन हुआ वहाँ पर बहुत सारे लोग जो अच्छे अच्छे सक्सेस्फुल थे और अपने टीचर के साथ करीबन दस जो यह रियूनियन में थे लोग वो मिले थे और उनके टीचर थे तो सब को ज्यादा जादा बाते करते सब लोग स्ट लोग सब कॉफे पियेंगे सबने हाँ कहा सर अंदर गए उन्होंने एक काम किया सब अलग अलग जो मॉग्स है न डिफ्रेंट डिफ्रेंट डिजाइन्स की मॉग्स उन्होंने बनाए डिफ्रेंट डिफ्रेंट डिजाइन्स के जो मॉग्स थे उन मॉग्स में कॉफे पर और सब को सर करने लगे और देखा कि सब लोगों ने अलग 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 डिजाइस के लिए और at the end of the day एक मग बचा जो तो सर ने उनको एक सवाल किया दिखिए कॉफी सब को पिरी थी और सारे मग में कॉफी थी यह सिंपल मग छुड़ी आप इसका मतलब यह हुआ कि आप जो चाहिए उसकी पीशे नहीं हो जो नहीं चाहिए उसकी पीशे होगा स्ट्रेस अगर लाइफ का हिस्सा बन गई है तो यह आपकी हैबिट हो सकती है कई लोग स्ट्रेस से हैबिट चलोते हैं आपको अगर एक स्ट्रेस से में आज निकाल दूँगा आप कल दूसरा स्ट्रेस पर लोगे क्यूंकि आपने उसकी प्रैक्टिस करके उसको अपने है आप मेरे वेबसाइट पर आईए अपने आपको रिजिस्टर कीजिए या मुझे कॉल कीजिए मेरा नमबर आपके स्क्रीन पर है तैंक्यू वेरी बाद मेरे वेरी तैंक्यू अपने पर है तैंक्यू इनक्यू